आज तक wwe में किसी भी सुपरस्टार को निकालना होता था तो vince mcmahon उसे निकाल देते थे। सारे सुपरस्टार vince mcmahon से डरते थे कि vince mcmahon कभी भी किसी को भी फाइट कर सकते हैं। vince mcmahon का एक अलग ही स्टाइल, you are fired कह के वो किसी भी सुपरस्टार को निकाल देते थे। लेकिन अब wwe में ऐसा कुछ हो गया है जिसकी उम्मीद किसी को भी नहीं थी। vince mcmahon wwe से चले गए, यानी कि vince mcmahon को wwe के CEO के पोस्ट से और चेयरमैन के पोस्ट से निकाल दिया गया है और अब wwe के CEO और चेयरमैन vince mcmahon नहीं रहे। vince mcmahon के साथ ऐसा क्यों हुआ है और vince mcmahon क्या कभी चेयरमैन बन नहीं पाएंगे, ये सारी बातें मैं आपको इस वीडियो में जरूर बताऊंगा। तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आइए दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ कि vince mcmahon के साथ ऐसा क्यों हुआ। vince mcmahon के ऊपर wwe के एक फीमेल एम्प्लॉय को लेके बहुत ही गंभीर आरोप लगाए गए थे। वैसे ये आरोप अभी तक सच साबित नहीं हुए, इस आरोप की इन्वेस्टिगेशन अभी तक चल रही है। लेकिन हम में से किसी को भी ऐसा लगा नहीं था कि vince mcmahon को wwe छोड़ के जाना पड़ेगा। लेकिन फाइनली ये न्यूज आ चुकी है और ये न्यूज खुद vince mcmahon और स्टेफनी मैकमैहन ने दी है कि vince mcmahon ने CEO की पोस्ट और चेयरमैन की पोस्ट को छोड़ दिया है और अब vince McMahon board of director के भी हिस्सा नहीं है। वो अलग बात है कि vince mcmahon के पास अभी भी क्रिएटिविटी कंट्रोल है, यानी कि wwe में जो भी क्रिएटिव होगा उसका कंट्रोल अभी भी vince mcmahon के पास है। vince mcmahon ने यह कहा है कि जब तक इन्वेस्टिगेशन चल रही है और जब तक वो बेगुनाह साबित नहीं हो जाते तब तक वो CEO के पोस्ट से और चेयरमैन के पोस्ट से जा रहे हैं। vince mcmahon के जाने के बाद wwe ने एक नया CEO अपॉइंट किया है और वो और कोई नहीं है बल्कि है vince mcmahon की बेटी स्टेफनी मैकमैहन। अब स्टेफनी मैकमैहन wwe की न्यू CEO है। तो आप लोग भी कमेंट में जरूर बताइए दोस्तों कि आपको क्या लगता है कि vince mcmahon कभी भी CEO दोबारा बन पाएंगे या नहीं, या फिर वो अपने क्रिएटिविटी कंट्रोल से भी हाथ धो बैठेंगे। तो ये सारी बातों का जवाब आप लोग कमेंट में जरूर दीजिएगा। मैं मिलता हूं आपको थोड़ी देर में wwe के नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए thank you and good bye.